नमस्कार आप देख रहे हैं दिललन टॉप बहुत ही दुख के साथ यह बताना पड़ रहा है आपको की फेमस सिंगर मौहमत अजीज हमारे बीच में अब नहीं रहे दुनिया से चले गए है उनका निधन हो गया है हार्ट अटाक की वज़ा से वो विशली रात कॉलकाता में एक शो के लिए हुए थे वहां से मुंबई लोटे अरांड पांच बजे मंगलवार शाम को उनको बेचैनी फील हुई तो उनका ड्राइवर उनने फटाफट से अस्पताल ले गया और वहां जाकर पता चला डॉक्टर ने देक्लेर कर दिया कि वो मृत है तो सबसे पहली ब सकते हैं उनकी फोटो प्यार से उनने मुन्ना बुलाते थे पश्चम बंगाल में उनका जन्म हुआ वो रफी मोहमद रफी साहब के बहुत बड़े फैन थे उनकी गाने अक्सर गाया करते थे उनको ऐसा लगता था कि वो उनके उत्तर अधिकारी हैं मानते थे खुद को और उनने आपको बताया कि मुहमद रफी का उत्तर अधिकारी लोगोंने कहने लग गए थे एक बार अजीज ने कहा था कि मुझे लगता है कि अगर कोई मुहमद रफी का 5% भी गाने लाइक हो जाता है तो उसे देश का बेस्ट सिंगर माना जा सकता है रफी उनकी कितनी प्रेणना थे इसे लेकर अजीज ने कहा था कि उन्होंने मुझे इस हद तक प्रेरित किया था कि मैं अपनी पूरी आत्मा लगाकर उन्हें आत्म साथ कर सकता हूं हालकि मैंने अपनी फॉर्मल ट्रेनिंग एक टीचर से ली है लेकिन मैं रफी सहाब को अपना गुरू मान करती थी कि मैं रफी सहाब का शुष्य था और उनकी विरासत को आगे बढ़ा रहा हूं एक बार रफी सहाब में भी मौहमद अजीज के गाने सुने थे तो उन्होंने उनको कहा था कि अरे यार तो तो मेरी जैसा गाता है इसके बार उनकी खुशी का ठिकानन नहीं रहा मान जाता है कि अलग अलग भाशाओं में मौहमद अजीज ने करीब 20,000 से ज्यादा गाने गाये थे इन में से आपके आजाने से जो कि अभी हालिया भी फेमस हुआ दुबारा से इमली का बूटा बेरी का पेड कागस कलम दवातला दिल दिया है जहां भी देंगे ऐ वतन तेरे जाए वो और जो लोग उनके फैन है वो तो भूल ही नहीं सकते ललन टॉप की तरफ से मौहमद अजीज कॉल विदा अगर आप ऐसे और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमसे जूट सकते हैं बाकि अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं यूट्यूब पर तो चैनल जाओ आफर दी ललन टाप एप एंडराइट पर है ना तो न्यूज का ख्याल करो सबसे पहले इंस्टाल करो